नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है Pawani Hindi Pathya Pustak Class 8 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 17 जीवन धारा बदलने वाले शिक्षक से एक साक्षात्कार। साक्षात्कार का अर्थ सारे बच्चे समझते ही होंगे, यानी कि इंटरव्यू। तो बच्चों, आज ये जो पाठ आप सुनने जा रहे हैं ये एक मोटिवेशनल इंटरव्यू है, यानी कि इंस्पिरेशनल इंटरव्यू भी कह सकते हैं इसे। ये साक्षात्कार जो है इस बुक के जो संपादक हैं डॉक्टर अवनीश कुमार अकेला, उनके द्वारा एक, अ, आइडल टीचर जो होता है, महान साहित्यकार डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल जी से उनके निवास पर एक इंटरव्यू लिया गया, जिसके बारे में आज इस पाठ में बातचीत की गई है। और जो डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल हैं वो एक उच्च कोटि के साहित्यकार, एक आदर्श शिक्षक होने के साथ-साथ एक उच्च विचारक भी थे। वो स्वयं को शिक्षक पहले मानते थे, साहित्यकार बाद में मानते थे, और उनके अनुसार पहले के मुकाबले में आज टीचिंग जो है वो ज्यादा इजी हो गई है, क्योंकि एक टीचर का दायित्व जो है वो कम हो गया है, लेकिन इसके साथ ही उसकी जो रिस्पेक्ट है वो भी कम हो गई है। उनकी दृष्टि में ट्यूशन क्या है, कोचिंग का सफलता से कोई लेना देना है, या फिर आज एक फैशन बन गया है ट्यूशन जाना, इन सारी बातों पे चर्चा करेंगे आज इस साक्षात्कार के अंतर्गत। तो बच्चों, वीडियो ध्यान से समझिएगा, ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। पूरी की पूरी बुक की प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जिसमें क्लास 8 पावनी के सारे चैप्टर आपको मिलेंगे। तो आइए पाठ शुरू करती हूं। बहुमुखी प्रतिभा के धनी लोगों से मिलना एक सुखद अनुभव होता है, यानी कि अपनी लाइफ में हम पढ़े लिखे लोगों से मिलें, अलग टैलेंटेड लोगों से मिलें जिनके पास अलग-अलग टैलेंट हो, तो हमें लगता है कि ये बड़ा एक लाइफ को सुकून सा मिलता है, एक सुख सा अनुभव होता है ऐसे लोगों के साथ बातचीत करना, मेलजोल रखना। क्यों? क्योंकि इनका व्यक्तित्व जहां एक और हमें जीवन की व्याख्या करना सिखाता है, वहां दूसरी ओर जीवन में कुछ हासिल करने के लिए भी प्रेरित करता है। जीवन की दशा और जीवन की दिशा का निर्देश करने वाले ऐसे ही एक व्यक्तित्व का नाम है डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये उच्च कोटि के विचारक, महान साहित्यकार और उससे भी बढ़कर आदर्श शिक्षक है। इन्होंने साहित्य की सभी प्रमुख विधाओं, विधाएं होती जैसे आप निबंध पढ़ते हैं, कहानी पढ़ते हैं, कविता पढ़ते हैं, वैसे ही गजल है, कविता है, गीत है, मुक्तक है, कहानी है, निबंध, नाटक, जीवनी और हास्य व्यंग्य में विपुल साहित्य रचना की है। बाल साहित्य में आपका बड़ा नाम है, यानी कि बच्चों के लिए जो भी रचनाएं ये लिखते हैं उनमें गिरिराज शरण अग्रवाल जी जो हैं वो बहुत फेमस है। नए साहित्यकारों की रचनाओं का प्रकाशन अपने प्रकाशन संस्थान से करके अपने समर्थ प्रकाशक होने का दायित्व भी आप बखूबी निभा रहे हैं। तो आइए बच्चों पाठ शुरू करते हैं। इंटरव्यू है इसलिए इंटरव्यू अलग-अलग टॉपिक पे चलेगी। तो पहला प्रश्न क्या है सामने, हम जानना चाहते हैं कि आप शिक्षक पहले हैं या साहित्यकार? तो इसका उत्तर उन्होंने कैसे दिया देखिए। अपने भीतर के शिक्षक और साहित्यकार दोनों को अलग अलग करके देखना बड़ा कठिन है। यानी कि मैं एक टीचर भी हूं और मैं साहित्य की रचना भी करता हूं, तो इन दोनों पहलुओं को अलग अलग करके देखूं तो मेरे लिए तो बड़ा मुश्किल है। हूं तो मैं एक इंसान ही, लेकिन दोनों तरफ मैं अपनी जिम्मेदारियां जो है बखूबी निभाता हूं। मगर सिद्धांत की बात करूं तो मैं शिक्षक पहले हूं और साहित्यकार बाद में। देश, दुनिया और समाज के संबंध में एक शिक्षक के जो आदर्श हैं उन्हीं ने विभिन्न विधाओं के रूप में साहित्य का आकार पाया है। यानी कि मैंने जो अपनी टीचिंग लाइफ में एक्सपीरियंस लिया, मैंने अपनी साहित्य की अलग अलग रचनाओं में उसे साहित्य के रूप में प्रेजेंट कर दिया देश के सामने, दुनिया के सामने, समाज के सामने। इसलिए मैं पहले शिक्षक हूं, बाद में साहित्यकार। तो उत्तर मिल गया। अब दूसरा प्रश्न आया कि आज के और अपने समय के शिक्षक की स्थिति में आप क्या परिवर्तन पाते हैं, आपने कोई चेंजेस देखे हैं? तो उन्होंने बोला कि अगर वृत्ति की बात करें, यानी कि प्रोफेशन की बात करें, तो आज शिक्षण कार्य करना उस समय के मुकाबले कहीं अधिक आसान है। क्यों? क्योंकि छात्रों के प्रति शिक्षक के दायित्व में, ज़िम्मेदारी में व्यवस्थागत और सामाजिक स्तर दोनों में कमी आई है। यानी कि सिस्टम जो है पहले की अपेक्षा जो है वो थोड़ा सा इन्हें लगा कि पहले जैसे लोगों का टीचिंग का स्टाइल हुआ करता था या फिर उनकी जो सिस्टम हुआ करता था उसके अकॉर्डिंग आजकल नहीं है। क्योंकि आजकल लोग क्या करते हैं, <clears throat> जिस भी इंस्टीट्यूट में आप काम करोगे उस इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग आपको उनके अकॉर्डिंग ही अपने सिलेबस को दौड़ाना पड़ता है। लेकिन पहले शिक्षक कैसा होता था, उसको पता होता था पूरे साल भर में मुझे अपने बच्चे को किस प्रकार से कार्य करवाना है। लेकिन अब ऐसे नहीं, उसको आए चाहे नहीं आए, लेकिन उसे अपना सिलेबस उतने टाइम पीरियड के अंदर कंप्लीट कराना है। क्यों? क्योंकि वो एक संस्था के अंतर्गत बंधा हुआ है, उसे वैसे ही काम करना है, वो स्वतंत्र नहीं है। उस जमाने में माता पिता शिक्षक से कहते थे कि कुछ भी करके इसे किसी लायक बना दीजिए, हम इसकी तरफदारी करने कभी स्कूल नहीं आएँगे। और आज का टाइम ये है कि अगर आपने गलती से भी किसी बच्चे से कह दिया कुछ भी, कुछ भी बात कह दी कि तुमने होमवर्क नहीं किया है, तुम बहाने बनाते हो, तो घर जाके इस बात को इंटरप्रेट करके बच्चा किस तरह बताता है, वो अगले दिन आके प्रेजेंट हो जाता है। पेरेंट्स जो है वो स्कूल में शिकायत लेकर आ जाते हैं। तो शिक्षक के इस दायित्व, तो शिक्षक भी जो है वो ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहते बच्चे को कुछ कहने में। शिक्षक के इस दायित्वहीन, यानी कि जिस तरह भी वो अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहा था, अब वो उस ज़िम्मेदारी से अपना पीछा छुड़ा रहा है। वो कह रहा है कि मुझे क्या जरूरत पड़ी है किसी के बच्चे को कुछ कहने की। इस चीज के कारण तब समाज में शिक्षक का सम्मान होता था। जब शिक्षक अपना बच्चा समझ के उसे मार भी लेता था, पीट भी लेता था और घर से कोई शिकायत भी नहीं आती थी, तब बच्चे सुन भी लेते थे, समझ भी लेते थे और एक टीचर की रिस्पेक्ट भी होती थी। वो सबके लिए सम्माननीय और पूजनीय था। आज स्थिति इसके बिल्कुल उलट है, यानी कि आज तो पोजीशन बिल्कुल अलग हो गई है।
अब अगला प्रश्न उनसे पूछा गया साक्षात्कार में, इंटरव्यू में, महँगे ट्यूशन अथवा कोचिंग को आज सफलता का पैमाना माना जाता है कि महँगे से महँगे ट्यूशन बच्चे को लगा दिए जाए, बच्चा वाकई सफल होकर दिखाएगा। तो इस विषय को आप किस दृष्टि से देखते हैं, उनसे प्रश्न किया गया। तो इसका उत्तर गिरिराज शरण अग्रवाल जी ने दिया कि आज के ट्यूशन अथवा कोचिंग का सफलता से बहुत कुछ लेना देना नहीं है। यदि यदि ये सफलता का मतलब आज की ट्यूशन का, आज की कोचिंग का कहीं बच्चा पढ़ने जा रहा है, उसका सफलता से कोई रिलेशन नहीं है। अगर ये सफलता का पैमाना है तो ट्यूशन अथवा कोचिंग लेने वाले हर एक छात्र को सफलता मिल जानी चाहिए, क्योंकि ट्यूशन में सिर्फ़ एक बच्चा पढ़ने नहीं जाता, पचास का बैच पढ़ने जाता है। क्या पचास के पचास बच्चे वैसे ही सफल हो जाते हैं जैसे एक बच्चा सफल होता है? नहीं, जबकि सफलता का प्रतिशत तो बहुत कम है। वास्तव में ये एक फ़ैशन सा बन गया महँगे ट्यूशन अथवा कोचिंग को छात्रों और उनके माता पिता अपने उच्च सामाजिक स्तर का प्रतीक मानकर उनकी ओर आकर्षित हो रहे, अट्रैक्ट हो रहे हैं। स्वाध्याय बहुत पीछे छूट गया, यानी कि सेल्फ एजुकेशन, बच्चों ने खुद ही पढ़ना छोड़ दिया है। स्कूल पढ़ा है, फिर पता है मुझे पाँच से आठ ट्यूशन जाना है, मतलब खुद पढ़ाई करना बच्चों ने आजकल छोड़ दिया है, वो डिपेंडेंट हो गए हैं, क्योंकि पेरेंट भी डिपेंडेंट हो गया, तो बच्चा भी वैसे देखा देखी वो भी डिपेंडेंट हो गया है। सही बात यह है कि स्वाध्याय ही सफलता का पैमाना, जब तक बच्चा खुद नहीं पढ़ेगा वो सफलता को हासिल नहीं कर पाता है। हाँ, कभी-कभी दिशा निर्देश की आवश्यकता होती है, जरूरी है, कई बार इंस्ट्रक्शन जरूरत पड़ती है या फिर कई बार हमें मार्गदर्शन की जरूरत पड़ती है, जिसे छात्र अपने विषय अध्यापक से सरलता से प्राप्त कर सकते हैं। अगर बच्चा चाहे ना कि घर जाके मैं खुद पढ़ूँगा और मेरी जो भी कमियाँ हैं, जब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा मैं उसको लिख लूं, नोट डाउन करके अगले दिन स्कूल में ले जाऊँ, टीचर से पूछूँ, तो टीचर कभी मना नहीं करेगा। लेकिन बच्चा कभी कोशिश ही नहीं करता है, क्योंकि वो डिपेंडेंट हो गया पूरी तरह। किसके ऊपर? ट्यूशन के ऊपर। ट्यूशन वाले चार सम निकालेंगे, वो चार सम निकाल के आ जाएगा घर पे कि चलो ठीक है मैंने आज इतना सारा काम कर लिया, लेकिन वो चार सम के बाद वो आगे प्रैक्टिस करना नहीं चाहता। अगला प्रश्न है, आज के बच्चे माता-पिता की महत्वाकांक्षाओं के कारण, यानी कि उनके बड़े-बड़े एम्बिशन होते हैं, उनके कारण तनाव में जी रहे हैं, डिप्रेस हो गए हैं स्टूडेंट्स आजकल। माता-पिता उनकी इच्छा और रुचि के विरुद्ध उन्हें डॉक्टर बनाना चाहते हैं, दूसरों को देखा देखी इंजीनियर बनाना चाहते हैं। क्या आपने भी इस तनाव को झेला है, ऐसा उनसे पूछा गया। तो उन्होंने जवाब दिया, सदैव से माता-पिता की यही इच्छा रही है कि उनके बच्चे जीवन में कुछ बने। आज के, हाँ, आज के माता-पिता की जो महत्वाकांक्षाएँ हैं वो कुछ बनने के स्थान पर टाइप्ड हो गई हैं, यानी कि उन्होंने सोच ही लिया कि बस मैंने ये सोच लिया मेरा बच्चा यही बने तो बस उनको यही बनना है।
मैंने भी अपने समय में कुछ बनने के इस तनाव को झेला है। तो लेखक ने भी बताया कि मैंने भी अपने टाइम पर ऐसी चीजों को सफर किया, मैंने भी इन चीजों को झेला है। सन उन्नीस में बीए करने के बाद पिताजी की आकांक्षा थी मैं कोई नौकरी करूं। एक दिन बोले, जाओ नैनीताल में रोडवेज के लिए इंटरव्यू हो रहे हैं। हमारा मन किसी तरह का क्लर्क बनने का तो था नहीं, सोचा नैनीताल भ्रमण का सब इससे अच्छा मौका क्या मिलेगा, पिताजी की आज्ञा का पालन भी हो जाएगा। सौभाग्य से उस दिन नैनीताल में इंटरव्यू स्थगित कर दिए गए, रोक दिए गए, हम रोडवे में क्लर्क बनने से रह गए। तो अब लेखक ने अपनी बात भी बता दी और ये भी कहा कि माता पिता की बात, मैंने बात का उल्लंघन भी नहीं किया। कुछ बनने की इस जद्दोजहद में, जद्दोजहद मतलब प्रयत्न, कोशिश में फिर शिक्षक बनने का निर्णय ही क्यों लिया या फिर भाग्य से शिक्षक बन गए? तो इसका जवाब उन्होंने क्या दिया कि मैं भाग्य से शिक्षक नहीं बना, <clears throat> बल्कि पूरी तरह सोच कर विचार कर शिक्षक बनने का निर्णय लिया। मन में था कि शिक्षक बने, क्योंकि मैंने कई अच्छे शिक्षकों को जीवन की धारा बदलते देखा था। शिक्षक बनने के लिए पहली सीढ़ी क्या होती है, प्रथम द्वार क्या था? बीटी, यानी कि बैचलर ऑफ टीचिंग। उन दिनों बीएड को बीटी कहा जाता था। मुरादाबाद में सभी स्थान भर चुके थे, यानी कि सारे फॉर्म जो तो भरे जा चुके थे। जुलाई का अंत आ चुका था। तभी बिजनौर में आकर वर्धमान कॉलेज के तत्कालीन प्राचार्य डॉक्टर श्रीराम त्यागी के दर्शन किए मैंने। उन्होंने मेरी जिज्ञासा, मेरी कुछ जानने की इच्छा को मान्यता दी कि चलो ये बच्चा कुछ जानना चाहता है, मेरे से समझना चाहता है। और वर्धमान कॉलेज में मेरा प्रवेश बीटी में हो गया, यानी कि बीएड। यहाँ का शैक्षिक वातावरण भी कमाल का था, एजुकेशन जो एनवायरनमेंट था वो बड़ा अच्छा था। सन उन्नीस में बीटी की परीक्षा उत्तीर्ण की। मेरे मन में बचपन की वो स्मृतियां ताजा थी, यानी कि मेरे मन में बचपन की वो यादें ताजा ताजा थी जिनमें बच्चे अपनी टाट पट्टियों टाट पट्टियां भी घर से ले जाते थे, बिछाने के लिए मोटे मोटे कपड़े होते ना, वो घर से ले जाते थे। शिक्षा का स्तर केवल रटाने की कला पर आधारित था कि रट लो बस, क्रैमिंग कर लो किसी चीज को। सहज रूप से विचार आया कि नगर में बाल शिक्षा की एक अच्छी शिक्षण संस्था की स्थापना की जाए। नगर के सामाजिक क्षेत्र में सक्रिय परिचितों से इस योजना की चर्चा भी की मैंने। सभी ने एक मत से मेरे विचार का समर्थन किया। रिजल्ट क्या निकला कि जुलाई उन्नीस में संभल में बाल विद्या मंदिर की स्थापना हो गई। शिक्षण के क्षेत्र में शुरू हुआ यह सफर अंततः वर्धमान डिग्री कॉलेज बिजनौर के हिंदी विभाग के प्राध्यापक और विभाग अध्यक्ष के पद से सेवानिवृत्ति के साथ पूर्ण हुआ, यानी कि ये बाद में वर्धमान डिग्री कॉलेज बिजनौर के हिंदी विभाग के प्राध्यापक तो बने ही, साथ साथ अपने पूरे मतलब जो भी हिंदी का डिपार्टमेंट था उसमें क्या बन गए, हेड ऑफ डिपार्टमेंट। तो हेड ऑफ डिपार्टमेंट के पद से जब ये रिटायर हुए तो पूरा सफर इन्होंने बताया कि मैं गया था एक शिक्षक बनने के लिए, लेकिन मेरा पूरा जीवन जो था वो इस प्रकार से बीता। शिक्षक बनने का निर्णय जो था वो मैंने इस प्रकार से ले लिया।
उसके बाद माता पिता की महत्वाकांक्षा के अलावा कंपटीशन, प्रतिस्पर्धा ने बच्चों का तनाव बढ़ा दिया है। इस तनाव से मुक्ति पाने के लिए आप बच्चों को क्या मूल मंत्र देना चाहेंगे? मतलब आजकल के माता पिता जो है ना, बच्चों को जबरदस्ती करते हैं कि उसका बच्चा पढ़ रहा है तू भी उस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर, वो हिंदी ओलंपियाड में पार्टिसिपेट कर रहा है तो तू भी हिंदी ओलंपियाड में ले। लेकिन जब बच्चे का इंटरेस्ट साइंस ओलंपियाड का, वो हिंदी ओलंपियाड कैसे दे सकता है? तो इसके लिए इन, इनसे इंटरव्यू में पूछा गया कि आप बच्चों को क्या मूल मंत्र देना चाहेंगे इस डिप्रेशन से मुक्त होने के लिए, तो उन्होंने जवाब दिया कि प्रत्येक माता पिता अपने बच्चों की क्षमता को जानता है, कैपेबिलिटी जानता है कि वह क्या और कितना कर सकता है, इसलिए उन्हें उसकी क्षमता से अधिक की महत्वाकांक्षा नहीं पालनी चाहिए कि अगर बच्चा डांस में टैलेंटेड है तो उसे मैं मैथ में कैसे ला सकता हूं, उसे मैं साइंस में कैसे ला सकता हूं, जब तुम्हें पता उसकी क्षमता कैसी है, उसके पास कितने घंटे है पढ़ाई के, तो वो साइंस का या मैथ का बच्चा नहीं हो सकता। इसी तरह प्रत्येक बच्चा भी अपनी क्षमता को भली भांति जानता है और हर बच्चे को भी पता मेरी कैपेबिलिटी कितनी है, इसलिए उसे कंपटीशन में आते समय इसका ध्यान रखना चाहिए। मैं यहाँ ये नहीं कह रहा हूं कि बच्चों को कंपटीशन में भाग नहीं लेना चाहिए, आज के समय में कंपटीशन के बिना तो काम ही नहीं चल सकता। जिस क्षेत्र में वो अच्छा प्रदर्शन कर सकता है, अगर आर्ट में अच्छा है तो आर्ट में अपना कला दिखाए, अगर डांस में अच्छा तो डांस में दिखाए, अगर पढ़ाई में अच्छा है, मैथ में अच्छा है तो मैथ वाली लाइन चुने, अगर वो आर्ट्स के सब्जेक्ट में अच्छा है तो आर्ट्स वाली लाइन चुने, लेकिन तनाव ना झेलते हुए, ओके, जिसमें अच्छा प्रदर्शन कर पाए उसी कंपटीशन में उसे उतरना चाहिए। आज के बच्चों की समस्या यह है कि वो कक्षा में अंक, मार्क्स, परसेंटेज की होड़ में पढ़कर किताबी कीड़ा बनकर रह जाते हैं कि मेरे को अच्छे से अच्छा परसेंटेज लेना है, लेकिन परसेंटेज का कोई फायदा नहीं होता। बड़ी क्लासेस में जाकर आफ्टर ट्वेल्थ कोई आपकी परसेंटेज नहीं देखेगा, वो देखेगा जीडी में जब आप बैठते हो ग्रुप डिस्कशन में कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस कितना है, या फिर आप मेरी कंपनी को कितना अच्छा इनपुट दे सकते हो और कैसे दे सकते हो, वहां पर आपकी जो परसेंटेज है, जो डिग्री है, वो कहीं काम नहीं आएगी। ऐसे बच्चों को मेरा यह संदेश है कि पाठ्यक्रम यानी कि जो भी आपका सिलेबस होता है उसकी पुस्तकों और उच्च अंकों के फेर में ना पढ़कर उन्हें अपने विषयों का ज्ञान समग्रता के साथ अर्जित करना चाहिए। विषय को रटकर नहीं बल्कि समझकर आत्मसात करें। आत्मसात करना कि लीन हो जाओ उसी चीज में, अगर आपको इंटरेस्ट है किसी चीज में, एसिमिलेशन भी जिसे कहते हैं। इससे हो सकता है कि एक बार को परीक्षा में कुछ नंबर कम आ जाए, मगर कंपटीशन में जाकर उसे नीचे निश्चय ही सफलता मिलेगी। उन्हें किताबों से बाहर निकलकर कुछ समय मैदान में जाकर खेलना जरूरी है। इससे वो अपने स्वयं को तनाव से मुक्त रख सकते हैं, जिसकी जगह तो आजकल मोबाइल ने ले ली है। अगला प्रश्न है कि आप ये कह रहे हैं कि बच्चों के लिए खेल पढ़ाई जितना ही आवश्यक है? हाँ बिल्कुल, आज बच्चों के लिए खेल पढ़ाई जितना ही आवश्यक है। मेरा मानना तो यह है कि खेल पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि आज सबसे बड़ा प्रश्न तो बच्चों के स्वास्थ्य का है। खेल बच्चों के स्वास्थ्य के लिए हवा पानी की तरह जरूरी है।
जितना जरूरी बच्चों के लिए पानी होता है उतना ही जरूरी बच्चों के लिए हवा और उतनी ही जरूरी बच्चों के लिए ये खेल के लिए टाइम निकालना। बच्चा जितना स्वस्थ होगा उसका दिमाग उतना ही तेज चलेगा और स्वस्थ मस्तिष्क वाला बच्चा पढ़ाई में स्वाभाविक रूप से अच्छा ही होगा। जब बच्चा स्वस्थ ही नहीं होगा तो पढ़ाई ही क्या, वो कोई भी काम ढंग से नहीं करेगा। इसलिए खेल बच्चों के लिए नितांत आवश्यक है। आज तो सरकार भी इस पर खूब जोर दे रही है। स्कूलों में योगासन, खेल आधारित गतिविधियों को पाठ्यक्रम का अंग बनाया जा रहा है। टाइम टाइम पर डिबेट कंपटीशन करवाया जा रहा है, स्पोर्ट्स कंपटीशन करवाए जा रहे हैं। वो इसीलिए ताकि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ अलग अलग तरह के कंपटीशन में पार्टिसिपेट कराएंगे तो उनका दिमाग भी थोड़ा अलग अलग डायरेक्शन में चलेगा। आज बच्चों के लिए किस तरह के मनोरंजन के साधनों की आवश्यकता है? मेरे विचार में खेल बच्चों के मनोरंजन का सर्वोत्तम साधन है कि पहले तो खेल बहुत जरूरी है बच्चों के लिए, उन्हें घर से बाहर जाकर अवश्य खेलना चाहिए। भ्रमण यानी कि घूमना, नाचना, गाना बजाना, अभिनय करना जो नाटक करते हैं, मिमिक्री, मिमिक्री जैसे इशारों और भावों की नकल करना, चित्रकारी, भाषण, परिचर्चा, डिस्कशन जिसकी बात मैंने अभी की, वाद विवाद, डिबेट, कविता, निबंध, कहानी लिखना, अंत्याक्षरी, ये कितने ही मनोरंजन के साधन हैं जो बच्चों के लिए आजकल उपलब्ध हैं। ये मनोरंजन के ऐसे साधन हैं जो बच्चों को शारीरिक और मानसिक दोनों तरह से स्वस्थ भी बनाते हैं, मजबूत भी बनाते हैं, उनका कॉन्फिडेंस बिल्डअप करते हैं। स्टेज पे एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है तो अपने आप जो स्टेज पे जाने की झिझक है वो खत्म हो जाती है। इन साधनों की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि ये सभी जगह और हर समय बच्चों को मुफ्त में उपलब्ध है। मगर आज की विडंबना ये है, बुरा समय ये है, पीड़ा ये है कि बच्चे मोबाइल और टेलीविजन की दुनिया से बाहर ही नहीं निकलना चाहते, जो कि शारीरिक और मानसिक दोनों दृष्टि से सबसे खराब स्थिति है। अगला, बच्चों के सामने एक बड़ी समस्या आती है कि वो अपने लिए किस विषय और क्षेत्र का चयन करें। बिल्कुल सही बात है, टेंथ के बाद बच्चा सोचने लग जाता है। इस विषय में आप उन्हें क्या सुझाव देंगे? तो इस विषय में मेरा बच्चों और उनके माता पिता दोनों से यह कहना है कि महत्ता विषय की नहीं है कि हिंदी का सब्जेक्ट है या मैथ का सब्जेक्ट है, उसकी इंपॉर्टेंस नहीं है। महत्ता है बच्चों की रुचि की, बच्चे का इंटरेस्ट किसमें है। जिस विषय या जिस क्षेत्र में बच्चे की रुचि हो उसे उसी का चयन करना चाहिए। बच्चे और माता पिता दोनों को ये भली भांति समझना चाहिए कि वह जिस विषय में सर्वोत्तम प्रदर्शन कर सकता है उसे उसी का चयन करना चाहिए। मैथ अच्छा तो कॉमर्स ले ले बच्चा, जरूरी नहीं वो साइंस में अच्छा हो तो उसे मैथ के साथ साइंस ही लेनी है। इस संदर्भ में कोई भी इच्छा बच्चों पे थोपी नहीं जानी चाहिए कि तुम्हारे पापा ये पढ़े हैं तो तुम भी यही पढ़ो। नो, बच्चों को भी चाहिए कि वो अपनी पसंद नापसंद को अपने माता पिता से निसंकोच बताए, कि बिना घबराहट के बताओ भाई मैं नहीं कर सकता, मैं कैसे ले लूं सब्जेक्ट ये। अन्यथा उन्हें जीवन भर उनकी महत्वाकांक्षाओं के बोझ तले तनावपूर्ण जीवन जीने के लिए विवश होना पड़ेगा। यानी कि वो एक स्टेज ऐसी आएगी वो अपने पिताजी के अकॉर्डिंग काम तो कर लेगा, इंजीनियर बन गया पिताजी के कहने पर, चाहे कम परसेंटेज में ही बन गया, लेकिन सेटिस्फेक्शन नहीं मिल पाएगी उसे, वो छोड़ देगा उस काम को थोड़े दिनों बाद।
अगला है, आप शिक्षक ही नहीं, एक आदर्श शिक्षक बने, एक आइडल टीचर बने, आदर्श शिक्षक से उच्च कोटि के साहित्यकार भी आप बने। कैसे? क्या साहित्यकार के मार्ग में कभी शिक्षक बाधा नहीं बना? यानी कि आप साहित्य की रचनाएं करते रहे, उस रास्ते में कभी टीचर होना आपके लिए रुकावट तो नहीं था? तो इनका जवाब उन्होंने दिया कि साहित्यकार बनने में मेरी शिक्षक वृत्ति की बड़ी भूमिका रही है, यानी कि मेरा जो ये जो टीचर का प्रोफेशन है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा साहित्यकार बनने में। शायद मैं शिक्षक ना होता तो साहित्यकार भी ना होता। शिक्षक होने के नाते साहित्यकारों से परिचय होता रहा। मैं टीचर था, जगह जगह जाता था, अलग अलग साहित्यकारों से मिलता था, तो नॉलेज भी बढ़ती रही मेरी। अंतरा और प्रदेश पत्रिका का संपादन दायित्व यानी कि एडिटिंग तथा मित्रों की कृपा इस दिशा में जाने के लिए प्रेरित कर रही थी। एक दिन अचानक विचार आया कि जनपदीय साहित्य यानी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो भी लिटरेचर है उसकी दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट काम करता हूं। पंडित बनारसी दास चतुर्वेदी जनपदीय साहित्य के संकलन, संकलन होता है कलेक्शन करना, संपादन यानी कि एडिशन करना, एडिशन एडिटिंग और प्रस्तुतिकरण यानी कि प्रेजेंटेशन, उसके लिए विशेष रूप से प्रेरित कर रहे थे। हमने भी हिंदी साहित्य निकेतन की ओर से जनपद मुरादाबाद के कवियों के परिचय और उनकी रचनाओं का एक संकलन प्रकाशित करने की योजना बनाई। तो हम सबने मिलकर डिस्ट्रिक्ट लेवल के कवियों के साथ मिलजुल कर उनकी रचनाएं इकट्ठी की और सोचा कि प्रकाशित करते हैं इसे। मित्रों ने इसके संपादन का भार मुझे सौंप दिया। तब तक शिक्षक के उर्वर मन में, यानी कि जिससे बहुत से विचार निकलते हैं ऐसा मन, उस मन में छिपा छिपा साहित्य का अंकुर पल्लवित होकर एक वृक्ष का रूप लेने लगा था, यानी कि ब्लॉसम होने लगा, नए पत्ते निकलने लगे। तीर और तरंग के नाम से यह संकलन प्रकाशित हुआ। इस संकलन के प्रमुख कवि थे डॉक्टर कुंवर बेचैन, हुल्लड़ मुरादाबादी, वीरेंद्र शर्मा, आमोद कुमार। संकलन के विमोचन के अवसर पर, यानी कि न्यू एडिशन जब बुक का रिलीज होता है ना तो उसे विमोचन कहते हैं। कवि सम्मेलन भी विशिष्ट था। उस समय कवि सम्मेलन रखा गया जब बुक पब्लिश करनी थी, नई रिलीज करनी थी। इसमें तीर और तरंग के लगभग सभी कवि उपस्थित हुए। बस यहीं से साहित्यकारों से मेल मिलाप और लेखन का जो सिलसिला एक बार शुरू हुआ तो फिर पीछे मुड़कर मैंने कभी नहीं देखा। आगे है, आप प्रसिद्ध हास्य कवि काका हाथरसी के दामाद हैं। क्या उनसे मिलना एक संयोग रहा या पत्नी मीना जी से पूर्व का कोई परिचय इस संबंध का कारण रहा? अरे अवनीश, वह बात नहीं, यानी कि ये बात जो थी Pawani Hindi Pathya Pustak जिन्होंने भी संपादित की है, तो अवनीश कुमार अकेला, इन्होंने संपादित की है ये बुक। तो उन्होंने इनसे पूछा गिरिराज शरण अग्रवाल जी से कि आप काका हाथरसी के दामाद हैं, ये एक संयोगवश हुआ है या फिर मीना जी से आपका कोई परिचय था पहले? तो उन्होंने इस बुक के संपादक से कहा कि अरे अवनीश, वो बात नहीं जो तुम समझ रहे हो, वो आज की तरह सोशल मीडिया की चैटिंग या मित्रों की तरह मिलने मिलाने का जमाना नहीं था कि इंस्टाग्राम पे मैंने मीना कुमारी को देख लिया और फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज दी, ऐसा कुछ नहीं था। लड़के लड़कियों के मिलने की तो बात छोड़िए, सह शिक्षा को एजुकेशन की बात सोचना भी बेमानी था। काका जी से मिलने और मीना जी के साथ विवाह का अपना एक अलग किस्सा है। सन 1967 के सितंबर महीने में हर वर्ष की तरह शहर में कवि सम्मेलन होना प्रस्तावित था। अभी तक हमारे नगर में हास्य सम्राट काका हाथरसी का आगमन नहीं हुआ था, सो उन्हें आमंत्रित करने का दायित्व मुझे और मित्र सुरेश चंद्र गुप्त को सौंपा गया। यानी कि उन्हें इनवाइट कीजिए, इसकी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर आ गई और मेरे फ्रेंड के ऊपर आ गई। हम दोनों तय कार्यक्रम के अनुसार हाथरस पहुँचे। पता चला काका जी सायकालीन भ्रमण पर गए हैं, यानी कि शाम को घूमने निकले हैं। हम दोनों मित्रों ने वो एक घंटा हाथरस की सड़कों पर घूमकर बिताया। काका जी के बारे में सुना था कि बिना अग्रिम पारिश्रमिक लिए, यानी कि आगे की जो भी मेहनत आना होता है उसको लिए कहीं नहीं जाते वो। किंतु जब हमने अपने आने का कारण और उद्देश्य बताया तो उन्होंने बिना कोई अग्रिम राशि लिए कार्यक्रम में आने की स्वीकृति दे दी, यानी कि जिस भी कार्यक्रम में वो जाते थे पहले पैसा ले लेते थे। लेकिन इस बार उन्होंने, हमने जब उन्हें अपना आने का कारण बताया, उद्देश्य बताया, तो उन्होंने बिना कोई अग्रिम राशि लिए कार्यक्रम में आने की स्वीकृति दे दी कि मैं ज़रूर आऊँगा। हम बड़े, एक तो हैरान भी थे और खुश भी थे। कवि सम्मेलन कवि सम्मेलन पूर्व निर्धारित समय के अनुसार संपन्न हुआ। काका जी ने कवि सम्मेलन में रंग जमा दिया और काका हाथरसी तो हमें पता ही है, हाथरस में जन्मे हास्य कवि हैं और आज भी अनेक लेखक और व्यंग्य कवि इनकी रचनाओं की शैली अपनाकर पढ़ने वालों का मनोरंजन करते ही आ रहे हैं, क्योंकि इनकी जो छाप पड़ी है वो अगली पीढ़ी के कवियों पर भी बहुत अच्छी खासी पड़ी है। वे कवि सम्मेलन के दूसरे दिन भी हमारे साथ रहे। शाम को हम लोग बैठे हुए थे, साहित्यिक चर्चा चल रही थी। तभी काका जी ने प्रश्न किया, तुम्हारा विवाह हुआ या नहीं? मेरे इनकार करने पर उन्होंने दूसरा प्रश्न किया, विवाह करोगे? इस पर मेरे मौन को स्वीकृति मानकर, यानी कि मैं चुप था, उन्होंने बोला कि मंजूर है इस लड़के को, इसीलिए चुप है ये। उन्होंने तुरंत एक प्रस्ताव किया, मेरी बेटी ने बीए की परीक्षा दी है, यदि तुम चाहो तो बात चलाऊं। मेरे मुख से तब एक ही वाक्य बाहर आया, कृपया पिताजी से चर्चा कीजिए। इस तरह विवाह की बात आगे बढ़ी और 9 मई उन्नीस सौ अड़सठ को, यानी कि 1968 को मैं और मीना प्रणय सूत्र में, प्रेम धागे में बंध गए। आज हम दोनों साहित्य सृजन में लगे हुए हैं, यानी कि दोनों लिटरेचर की रचनाएँ जो हैं वो लिखते ही रहते हैं। आज के बच्चों और अभिभावकों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे? अवनीश जी ने इंटरव्यू में अगला प्रश्न इनसे पूछा तो गिरिराज शरण अग्रवाल ने कहा कि शिक्षा जीवन के लिए बहुत जरूरी है, इससे कोई इंकार नहीं कर सकता। अपने अध्ययन के समय, पढ़ाई के समय तनाव ना लें, डिप्रेस होके कभी ना पढ़ें। अभिभावक जब दूसरे बच्चों से अपने बच्चे की तुलना करने लगते हैं तो उससे बालकों में तनाव बढ़ता है। हर बालक अपनी क्षमता के अनुसार अच्छे से अच्छा करता है। हर बालक की कोशिश होती है मैं अच्छा करूं, लेकिन हर एक का दिमाग एक तरीके से नहीं चलता। खूब पढ़े, अच्छी अच्छी पुस्तकें पढ़े, अपने पाठ्यक्रम से बाहर की भी पुस्तकें पढ़े, इससे अतिरिक्त ज्ञान मिलता है। खुश रहें, खेल अवश्य खेलें, केवल पुस्तकों से चिपके रहना भी गलत है, यानी कि ठीक नहीं है। तो इस तरह आज की जनरेशन के लिए ये इंटरव्यू पढ़ना बहुत ही जरूरी है। तो I hope ये इंटरव्यू आपको अच्छा लगा होगा और आपको पता भी चला होगा कि आमने सामने बैठकर किसी से बात करना क्या कहलाता है, साक्षात्कार। और कोई महान व्यक्ति मिल जाए तो उसके व्यक्तित्व से तो हमें बहुत ही प्रेरणा मिल सकती है, जैसे कि हमें अभी मिली इनकी बातों को जानकर, सुनकर, समझकर। तो बच्चों, अपना एक लक्ष्य निर्धारित कीजिए, अपने एक टीचर के जीवन से प्रेरित अवश्य होइए, पढ़ाई के साथ खेलिए जरूर और अपनी कार्य क्षमता पहचानिए कि मैं किस फील्ड में अच्छा हूं, मैं अपनी उसी फील्ड को इंप्रूव करूं। ओके, आइए एक्सरसाइज के पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। सिद्धांत डॉक्टर अग्रवाल स्वयं को क्या मानते हैं? तो सबसे पहले बताया कि वो डॉक्टर अग्रवाल हैं जो स्वयं को शिक्षक मानते हैं। डॉक्टर अग्रवाल सफलता का पैमाना किसे मानते हैं? स्वाध्याय को, यानी कि सेल्फ एजुकेशन, खुद पढ़ना ज्यादा जरूरी है। बाल विद्या मंदिर की स्थापना क्यों की गई? काका हाथरसी के कार्यक्रम में आने की स्वीकृति देने पर डॉक्टर अग्रवाल विस्मित क्यों थे और आनंदित क्यों थे? क्योंकि उन्होंने अग्रिम राशि नहीं ली थी। कोचिंग या ट्यूशन के बढ़ते प्रचलन के बारे में डॉक्टर गिरिराज शरण अग्रवाल का क्या कहना है? इन सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इस पेज पर मिल गए हैं। अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न है, बच्चों को घर से बाहर जाकर अवश्य क्यों खेलना चाहिए? क्योंकि खेल बच्चों के मनोरंजन का साधन है। बच्चे मनोरंजन के लिए क्या-क्या गतिविधियां कर सकते हैं? बहुत सारी हैं, गाना बजाना, नाचना, बहुत कुछ है। मनोरंजन के इन साधनों की क्या आवश्यकता है? बच्चे जो हैं मानसिक रूप से मजबूत होते हैं, शारीरिक रूप से मजबूत होते हैं। आज की विडंबना क्या है कि मोबाइल से चिपक गए हैं बच्चे, टेलीविजन से चिपक गए हैं बच्चे। तीर और तरंग क्या है? मुरादाबाद के कवियों के परिचय और रचनाओं का संकलन। डॉक्टर अग्रवाल नैनीताल क्यों गए? इंटरव्यू देने। डॉक्टर अग्रवाल और उनके मित्र कवि सम्मेलन के लिए किसे आमंत्रित करने गए? काका हाथरसी। लघु उत्तरीय प्रश्न है आपके सामने। डॉक्टर अग्रवाल का आज के शिक्षक की स्थिति के बारे में क्या कहना है? तो आज के जो शिक्षक हैं, बताया गया है कि पहले की अपेक्षा आज शिक्षक का सम्मान जो है वो कम हो गया है, क्योंकि शिक्षक अगर बच्चे को कुछ कहता है तो पेरेंट आ जाता है, तो शिक्षक ने कहना ही छोड़ दिया फिर।
डॉक्टर अग्रवाल ने शिक्षक बनने का निर्णय जो है वो क्यों लिया? डॉक्टर अग्रवाल ने ये निर्णय लिया सोच विचार कर, क्योंकि उन्होंने कई अच्छे शिक्षकों को जीवन की धारा बदलते देखा था। डॉक्टर अग्रवाल खेलों को आवश्यक क्यों मानते थे? क्योंकि उनके अनुसार बच्चा अगर स्वस्थ होगा तो मस्तिष्क भी उसका स्वस्थ होगा और स्वस्थ मस्तिष्क वाला बच्चा पढ़ाई में हमेशा आगे रहेगा। स्वाध्याय करने वाले छात्रों को आवश्यक दिशा निर्देश किससे प्राप्त करने चाहिए? अपने टीचर से, ओके, जो भी आपका सब्जेक्ट टीचर है उससे। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न है आपके सामने, कंपटीशन से बढ़ते तनाव से मुक्ति पाने के लिए डॉक्टर अग्रवाल क्या सुझाव देते हैं? उससे पहले भाषा की बात है। ये भाषा की बात के प्रश्न है बच्चों आपके सामने, विस्मय का विस्मित, प्रदर्शन का प्रदर्शित और बाकी सारे शब्द भी आपको लिखकर दे दिए। उसी प्रकार संधि विच्छेद है, विषय अध्यापक, विषय प्लस अध्यापक, ओके, अंत्याक्षरी है, अंत्य प्लस अक्षरी। उसी प्रकार बाकी सारे शब्दों के सामने संधि विच्छेद हो गए हैं। तीसरा नीचे दिए गए वाक्यों में रेखांकित पद का व्याकरणिक नाम, ठीक है, आपके बुक में तीसरा प्रश्न है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पहले देख लीजिए। कंपटीशन से बढ़ते तनाव से मुक्ति पाने के लिए डॉक्टर अग्रवाल क्या सुझाव देना चाहते हैं? कि वो यही चाहते हैं कि कंपटीशन में जाते समय बच्चों को अपनी क्षमता का ध्यान अवश्य रखना चाहिए, विषय को रटना कभी नहीं चाहिए, बल्कि उसे उसमें लीन हो जाना चाहिए, समझ जाना चाहिए, उसे किताबों से बाहर निकलकर मैदान में खेलना भी चाहिए। डॉक्टर अग्रवाल एक साहित्यकार कैसे बने थे? तो डॉक्टर अग्रवाल जो थे वो साहित्यकार बनने में उनकी शिक्षक वृत्ति की बड़ी भूमिका रही है, यानी कि उनका जो टीचिंग प्रोफेशन है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा, क्योंकि वो अलग-अलग कवियों से मिले एक टीचर के लाइफ में, जब तक टीचर थे तो वो मिलना जुलना जो था वो इन्हें साहित्यकार बना गया। छात्रों को अपने लिए विषय या क्षेत्र का चयन कैसे करना चाहिए? अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग। माता पिता की थोपी हुई बात नहीं समझनी चाहिए, उन्हें अपनी रुचि देखनी चाहिए कि मेरा इंटरेस्ट किसमें है। उसके बाद नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित पद का व्याकरणिक नाम लिखना है। मूल्यपरक प्रश्न है सबसे पहले आपके सामने, स्वाध्याय ही सफलता का पैमाना है। इस कथन के संदर्भ में आपको उत्तर लिखना था, तो बेटा जी ये उत्तर भी आपको सामने लिखकर दे दिया गया है, क्योंकि खुद पढ़ते हैं हम, जो हम ज्ञान हासिल करते हैं वो हमेशा परमानेंट रहता है हमारे साथ, और उससे विद्यार्थी में एक आत्मविश्वास पैदा होता है। और दूसरा है, स्कूल पाठ्यक्रम में खेलों को आवश्यक रूप से शामिल करना कहां तक उचित है? तो बहुत जरूरी है, क्योंकि खेल अगर नहीं होंगे तो बच्चा अगर घर पे सिर्फ पढ़ाई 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 नहीं करता तो स्कूल में जाके सिर्फ पढ़ने पढ़ने आठ घंटे पढ़ नहीं सकता वो लगातार, तो खेलना जरूरी है। उसके बाद पाठ से आगे के भी प्रश्न हैं आपके सामने। शैक्षणिक संस्थानों और नौकरियों में प्रवेश के लिए ट्यूशन और कोचिंग की भूमिका के बारे में आप क्या सोचते हैं? तो ये आपको रिटर्न में मिल गया। उसके बाद ये विषय संवर्धन गतिविधि, खेलों का महत्व सेकंड क्वेश्चन है आपका, वो भी आपको यहाँ पर दे दिया गया है। निबंध है ये, वैसे तो आप निबंध कहीं से भी लिख सकते हैं, लेकिन मैंने एक आपको रिटर्न में यहाँ पर प्रोवाइड करवा दिया है। बाकी कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था नहीं। देखते हैं एक्सरसाइज का कौन सा क्वेश्चन छूट गया वो मैं आपको बोल देती हूँ लास्ट में। उसके बाद ये पूरा निबंध कंप्लीट किया गया है, आप अपनी इच्छा से कहीं और से भी नोट डाउन कर सकते हैं। एक आपको डेमो जो है, सैंपल जो है वो दे दिया गया है यहाँ पर। उसके बाद आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, इसके बारे में बताते हुए अपने मित्र को पत्र लिखें, तो पत्र भी आपको अगले पेज पे मिलेगा। पहले आप इसका बचा हुआ हिस्सा देख लीजिए अगले पेज पर, तो निबंध आपका हो जाएगा कंप्लीट। तो यहाँ पर आपका निबंध होता है पूरी तरह कंप्लीट, ठीक है। इसके बाद एक पत्र है, तो पत्र भी आपको मिलेगा। बीच में जो चीज छूटी है वो है रेखांकित पद का व्याकरणिक नाम और साथ में वाक्यों का शुद्ध रूप। ये देख लीजिए आप। शिक्षक बनने के लिए प्रथम द्वार था बीटी, तो प्रथम को अंडरलाइन किया। यहाँ हमें बताना ग्रामर का कौन सा टॉपिक है, ये संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, क्या है। तो प्रथम जो है वो विशेषण है, ठीक है। काउंटिंग दी हुई है ना। हम बड़े विस्मित और आनंदित थे, तो हम क्या हो गया, सर्वनाम हो गया, पुरुषवाचक सर्वनाम है ये। शिक्षा जीवन के लिए अनिवार्य है, के लिए क्या है, कारक है, संप्रदान कारक। केवल पुस्तकों से चिपके रहना भी ठीक नहीं है, बी, ही, तो, तक, ये सब निपात होते हैं, ठीक है। जुलाई का अंत आ चुका था, तो जुलाई क्या है, संज्ञा है। उसी प्रकार बाकी सारे मैंने व्याकरणिक नाम आपको सामने लिखकर दे दिए। कुछ ना समझ में आए तो कोई भी ग्रामर का टॉपिक मेरे चैनल पर आप समझ सकते हैं। सिक्स टू एट का हर ग्रामर टॉपिक आपको मिलेगा अनुगूंज पाठ्य पुस्तक क्लास एट की प्लेलिस्ट में, ओके। वाक्यों का शुद्ध रूप लिखिए। जिस तरह आपकी बुक का नाम है पावनी, उसी तरह एट्थ क्लास की अनुगूंज पाठ्य पुस्तक बुक का नाम है, जिसके अंदर सारे ग्रामर के टॉपिक आपको मिलेंगे। वाक्यों का शुद्ध रूप लिखना है मेरा विचार में, तुम ऐसे नहीं लिखते, मेरे विचार में खेल मनोरंजन का सर्वोत्तम साधन है, मैंने पूरा नहीं लिखा लेकिन आप पूरा लिखिएगा। केवल पुस्तकों से चिपके रहना भी ठीक नहीं, तो जो गलत था मैंने वही लिखा है सही करके। आज हम दोनों साहित्य सृजन में लगे हुए हैं, वास्तव में यह एक फैशन सा बन गया है। अब आपको आगे मिलेगा बेटा लेटर रिटर्न में, आप अपने जीवन में क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं, इसके बारे में बताते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखना है, तो वो पत्र जो है वो आपको हमने लिखकर दे दिया है। तो ये पत्र आप देख सकते हैं। इसके अलावा तीसरा प्रश्न था, प्रेमचंद जयंती पर आपके विद्यालय ने एक जाने माने साहित्यकार कवि को आमंत्रित किया है, उनसे बातचीत करने के लिए प्रश्नों की आपको सूची बनानी है। जैसे हम कह सकते हैं विद्यालय में आपका बड़ा बड़ा स्वागत है, हमारा विद्यालय आपको कैसा लगा, साहित्यकार बनने की प्रेरणा किससे मिली, तो ऐसे क्वेश्चन हम पूछ सकते हैं। नए लेखकों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे, अपनी सर्वश्रेष्ठ कृति किसे मानते हैं आप, वर्तमान लेखकों के विषय में आप क्या सोचते हैं, किस विधा में लेखन करना आपको अच्छा लगता है, इस तरह के प्रश्न आप सूची जो है बना सकते हैं। तीसरा प्रश्न विषय संवर्धन गतिविधि का बताया मैंने आपको, ठीक है। चौथा है, अपने आसपास किसी भी क्षेत्र में काम करने वाले किसी व्यक्ति का साक्षात्कार लीजिए और उसे विद्यालय पत्रिका के लिए लिखकर दीजिए। तो आप किसी भी क्षेत्र में काम करने वाले व्यक्ति का साक्षात्कार, इंटरव्यू लो और विद्यालय की जो मैगजीन होती है उसमें छपने के लिए दीजिए। पांचवा क्वेश्चन तो आपको करवाई दिया है। लाइक का बटन दबाए बिना जाना मत, शेयर किए बिना दोस्तों के साथ चैप्टर जाइएगा मत। रह गया है चैप्टर 18 ओनली, वो भी मैं आपको जल्दी ही प्रोवाइड करवाऊंगी। चैप्टर 18 है जाना पहचाना अजनबी। Okay students, take care, good bye.